नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। महाराष्ट्र में शिवसेना की सरकार चारों तरफ से घिर चुकी है और अब uddhav thackeray अपनी कुर्सी बचाने के लिए किस विकल्प की तरफ जाएंगे, इस पर खूब चर्चा भी हो रही है। वहीं दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि BJP वापस से सत्ता में एंट्री ले सकती है, क्योंकि अब बागी विधायकों का सपोर्ट कहीं ना कहीं BJP की तरफ जा रहा है। लेकिन इसी बीच अटकलें ये भी लगाई जा रही है कि हो सकता है कि uddhav thackeray जो है वो BJP से हाथ मिला ले और अब इसी अटकलों पर uddhav thackeray ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। यहां पर uddhav thackeray का कहना है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो BJP के साथ वापस से नहीं जाएंगे और साथ में बैठने की बात तो बहुत दूर की है। जी हाँ, यहां पर अटकलें यही थी कि शिवसेना अपनी सत्ता बचाने के लिए और uddhav thackeray अपनी कुर्सी बचाने के लिए हो सकता है कि BJP की तरफ रुख करे और अब इन सभी अटकलों पर ब्रेक लगा दिया है uddhav thackeray ने। uddhav thackeray ने कल अपने जिला अध्यक्षों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू मीटिंग की और इस मीटिंग में उन्होंने कहा कि मुझ पर दबाव बनाया जा रहा था विधायकों की तरफ से कि मैं यहां पर BJP से हाथ मिला लूं, लेकिन अब ये होने वाला नहीं है। उन्होंने कहा मैं शांत जरूर बैठा हूं लेकिन मैं कमजोर नहीं हूं। और यहां पर जिस तरह से uddhav thackeray ने BJP से हाथ ना मिलाने की बात साफ कर दी है, अब एक बात तो तय हो गई है कि BJP सत्ता में आ सकती है और यहां पर uddhav thackeray के हाथ से CM पद की कुर्सी जा सकती है। वहीं uddhav thackeray ने कहा है BJP को लेकर कि जिसने मातोश्री और मेरे परिवार पर व्यक्तिगत रूप से हमला किया है उसके साथ मैं जिंदगी में नहीं बैठूंगा और साथ ही कंधे से कंधे मिलाकर चलना तो दूर की बात है, यानी कि कुछ भी हो जाए, सरकार यहां पर हाथ से चली जाए, सत्ता हाथ से चली जाए, कुर्सी हाथ से चली जाए, लेकिन uddhav thackeray BJP की तरफ रुख नहीं करेंगे, ये साफ तौर पर उन्होंने बता दिया है। लेकिन अब देखना यह है कि अब शिवसेना के पास क्या विकल्प बच जाता है, क्योंकि यहां पर बागी विधायकों ने अब BJP की तरफ रुख करने का इशारा दे दिया है और इसी बीच महाराष्ट्र की सियासत में शिवसेना का एग्जिट हो सकता है और एंट्री BJP की हो सकती है। और यहां पर विकल्प के तौर पर एक ही यहां पर उपाय था अपनी कुर्सी बचाने का, वो BJP से हाथ मिलाने का, जिस पर अब uddhav thackeray ने खुद ही ब्रेक लगा दिया। यानी कि uddhav thackeray कुर्सी हाथ से जाने देंगे लेकिन BJP के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे, ऐसा उन्होंने साफ कर दिया है। फिलहाल अब देखना यह होगा कि शिवसेना की सरकार कब सत्ता से जाती है और कब BJP महाराष्ट्र की सत्ता में एंट्री लेती है। आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।